अगर आप भी दोस्तों अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर का यूज़ करते हैं, उसमें दोस्तों आपको एक Resume बनाना है। जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे एक Resume बनाया है। इस तरह से अगर आप कोई एक नया Resume बनाना चाहते हैं, आप मान लिया अभी Resume बनाने अभी आपको नहीं आता है, तो आप कैसे बना सकते हैं। Resume तो दोस्तों बहुत प्रकार के होता है, चाहे तो आप Resume जो है एक हाई क्वालिटी का भी बनता है कि उसमें जो है आपका एक्सपीरियंस वगैरह पूछा जाता है, बट आपको एक नॉर्मली अगर कहीं Resume मांगा जा रहा है तो आप ये Resume देके काम चला सकते हैं। तो उसको दोस्तों कैसे बनाते हैं चलिए आज जानते हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो दोस्तों थोड़ा सा लंबा होने वाला है, लेकिन अगर आप लास्ट तक देखते हैं तो आपको दोस्तों ये सीखने को मिलेगा कि Resume को बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, आपको अपना कर्सर जो है वो लेके आना है नीचे, यहाँ पे टाइप here to search पे, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिंपली आपको टाइप करना है माइक्रोसॉफ्ट वर्डपैड। आप चाहें तो वर्डपैड, नोटपैड या माइक्रोसॉफ्ट वर्डपैड जो भी आपके लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में इंस्टॉल है उसमें आप बना सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट अपना वर्डपैड ओपन करते हैं। पहले सिंपली यहाँ पे हम माइक्रोसॉफ्ट वर्डपैड यहाँ पे लिख लेते हैं। इसमें यहाँ पे देख सकते हैं हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्डपैड आ चुका है। अब सिंपली ओपन वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करेंगे तो हमारा देख सकते हैं यहाँ पे वर्डपैड ओपन हो गया है। अब दोस्तों इस वर्डपैड में हमको एक Resume बनाना है। जिस तरह से हमने आपको स्क्रीन पे दिखाया था उसी तरह से हम आपको Resume बना के दिखाने वाले हैं। तो सिंपली पहले करेंगे क्या, यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा टूल वगैरह है, या फिर आप इसे बोल्ड या टेली अंडरलाइन ये सभी चीज़ें हैं जिससे कि आप मदद से आप एक Resume तैयार कर सकते हैं। तो कैसे करना है चलिए बताते हैं। तो सबसे पहले ऊपर तो आपको लिख देना है Resume. तो चलिए हम यहाँ पे Resume लिखते हैं, R E S U M E resume लिख दिए। ये देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा छोटा है, तो चलिए हम इसको बड़ा कर लेते हैं पहले। तो इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से अपने माउस का लेफ्ट बटन को क्लिक करके, और यहाँ से सिंपली इसका साइज को हम बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे ए प्लस भी कर सकते हैं या फिर ग्यारह वाला यहाँ पे है, इस पे एरो पे भी निशान पे हम क्लिक कर सकते हैं। तो हम सिंपली यहाँ पे ए प्लस करते हैं और इसको हम यहाँ से बड़ा कर लेते हैं। देख सकते हैं इतना बड़ा ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं। तो बोल्ड का ऑप्शन यहाँ पे है, सिंपली हम बोल्ड कर लिए। अब थोड़ा इसको अंडरलाइन भी कर लेते हैं। अंडरलाइन कर लिए तो ये देख सकते हैं Resume कुछ इस प्रकार हमारा दिख रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों इतना करने के बाद सिंपली हम चलिए इसको बीच में कर लेते हैं यहाँ पे। तो बीच में करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलता है आपको सेंटर टेक्स्ट। तो सिंपली सेंटर टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक बीच में आ जाएगा। देख सकते हैं आ गया है। अब हमारा यहाँ पे Resume जो हमने लिखा था वो Resume यहाँ पे आ चुका है। अब आपको इंटर वाले बटन पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आ गया है, यानी आपका बीच से ही लिखना शुरू होगा। बट हमको यहाँ पे ऐसे तो नहीं लिखना है, क्योंकि Resume बनाने का भी एक तरीका होता है, जो कि आप यहाँ पे साइड में इस तरह से इस साइड से लिखते जाएं लेफ्ट से राइट में। तो सिंपली चलिए फिर से इसको क्लिक करते हैं हम अपना यहाँ पे टेक्स्ट वाला जो है वो यहाँ पे लेफ्ट से राइट लिखने वाला। तो अब यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको बोल्ट और इटैलिक जो है इसको हटा देना है।
ताकि आपका Resume ही सिर्फ यहाँ पे बोल्ट और इटैलिक में दिखे, बाकी सारा Resume में जितना भी आपको लिखा हुआ मिलेगा वो आपको नॉर्मल जो है लेटर में मिलेगा। तो Resume में मांगा जाता है सबसे पहले आपका नाम, तो यहाँ पे लिख लेंगे हम नाम। उसके बाद आप यहाँ पे चाहें तो यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे आपको कीबोर्ड में अपना मिल जाएगा, इसको यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा जो है वो यहाँ पे बार लगा देना। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना कीबोर्ड का टैब वाला जो बटन है जो कि आपको कैपलॉक के पास मिलेगा, इसको आपको दो तीन बार प्रेस करना है। इससे क्या होगा, ये जो आपको लाइनिंग यहाँ पे दिख रहा है ये काफ़ी ज़्यादा दूर जाएगा। तो अब हम चलिए यहाँ से लिखना शुरू करते हैं। जैसे मान लिया हम नाम लिख देते हैं किसी का, जैसे हम लिख दिए यहाँ पे रंजन। अब यहाँ पे रंजन लिख दिए। अब यहाँ पे आप हम रंजन जब लिख लिए तो यहाँ पे कुमार भी लिख देते हैं। तो देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा हमारा बड़ा लेटर में लिख रहा है। तो हम सिंपली क्या करेंगे, इसको हम सेलेक्ट करेंगे पहले सभी को यहाँ पे इतना, और इसको हम छोटा कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे ए माइनस है, हम ए माइनस पे क्लिक किए, छोटा हो गया। देख सकते हैं अभी हमारा जो है यहाँ पे 26 का यहाँ पे अब लिखाएगा, यानी 26 जितना होगा वो सभी लेटर का साइज होगा। तो चलिए अब हम नाम लिख लिए। अब यहाँ पे फादर नेम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे फादर यहाँ पे लिख लिए हम, और यहाँ पे एक ऊपर में एक कॉमा दिया जाता है यहाँ जो कि फादर्स लिखाता है, तो फादर्स नेम यहाँ पे हमने लिख दिया। फिर से हम यहाँ पे जो है इनवैलिड कॉमा दे के यहाँ पे एक छोटा सा बार देंगे और टैब बटन को दो तीन बार प्रेस करेंगे तो यहाँ पे बराबर में आ जाएगा। अब यहाँ से हम फादर नेम मान लिया, जैसे कि फादर नेम हो गया किसी का राज सिंह हो गया मान लिया, तो राज सिंह हमने यहाँ पे टाइप कर दिया। अब यहाँ पे सिंपली फिर से इंटर बटन को क्लिक करेंगे। आप चाहें तो मदर नेम दे भी सकते हैं या फिर छोड़ भी सकते हैं, लेकिन हमको अगर ज़रूरी है तो आपको यहाँ पे आप मदर्स नेम फिर उसी तरह से लिख देना है। तो हम यहाँ पे मदर्स नेम भी लिख देते हैं। देख सकते हैं हमने यहाँ पे मदर्स नेम लिख दिया। अब यहाँ पे सिंपली फिर से आपको यहाँ पे टैब वाले बटन को क्लिक करना है और इसी तरह से यहाँ देख सकते हैं आगे बढ़ गया ये हमारा जो यहाँ पे लिखावट वाला ये जो आपको ब्लिंक कर रहा होगा ये आगे बढ़ गया। इसको हम पीछे कर लेंगे बैक स्पेस को दबा के। अब यहाँ पे सिंपली माँ का नाम मान लीजिए जो है यहाँ कुछ भी हम दे देते हैं, जैसे यहाँ पे दे दिए सविता देवी, या फिर आप अपनी माँ का जो भी नाम होगा वो यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। फिर से यहाँ पे इंटर वाले बटन को क्लिक करेंगे। उसके बाद आप चाहें तो अपना मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। तो हम यहाँ पे सिंपली मोबाइल नंबर पूरा तो नहीं लिखेंगे, एम ओ बी दे के आपको डॉट दे देना है और यहाँ पे सिंपली एन ओ बी दे देना है। एन ओ दे दिए, नंबर दे दिए और इसमें भी डॉट दे देना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे इनवैलिड कॉमा लगा के यहाँ पे छोटा वाला बार दे के उसके बाद फिर से टैब बटन को क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर भी दे देना है। जैसे मान लिया हम यहाँ पे इन आपको यहाँ पे जीरो जीरो लिख दिए। आप यहाँ पे दोस्तों अपना मोबाइल नंबर देना है। फिर से आपको इंटर वाले बटन पे क्लिक करना होगा और फिर से यहाँ पे आपको जो है सेक्स लिखना है कि आप मेल हैं या फिर फीमेल हैं। जिस तरह से हम बना रहे हैं दोस्तों उस तरह से अगर आप Resume को बनाते हैं तो ये Resume दोस्तों आपको नॉर्मली सभी जगह काम आ जाता है। ये दोस्तों सीवी भी नहीं है, इसे Resume बोला जाता है। सीवी भी अलग होता है। तो यहाँ पे आप मेल हैं तो मेल लिख दें, फीमेल है तो फीमेल लिख दें। सिंपली यहाँ पे इंटर वाले बटन को फिर से क्लिक करें। ये हो गया हमारा पर्सनल इन्फॉर्मेशन।
अब इसके बाद हमको यहाँ पे लिखना है कि हमारा विलेज कौन सा है, तो सिंपली हम चलिए विलेज यहाँ पे लिख दिए, फिर से ये कॉमा दे के हम यहाँ पे छोटा वाला बार दिए और फिर से टैब बटन को क्लिक करके यहाँ से हम इस पे ले गए। देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी हमारा यहाँ पे लाइनिंग है, यहाँ पे देख सकते हैं लाइनिंग जितने भी है सब यहाँ पे बराबर में है। ये वाला लाइनिंग थोड़ा सा आगे पीछे है क्योंकि यहाँ पे लेटर भी थोड़ा सा बड़ा छोटा है, क्योंकि नाम देख सकते हैं छोटा है और फादर्स नेम बड़ा है, तो ये वाला आपको नहीं मिलाना है, बट ये वाला आपको जो है वो सेम ही रखना है। जैसे मान लिया विलेज यहाँ पे कुछ आप दे दिए, जैसे गुड़गांव दे दिए, तो यहाँ पे गुड़गांव हो गया। अब यहाँ पे इंटर वाले बटन पे क्लिक करें, फिर से आपको अपना पोस्ट देना है, तो पोस्ट पूरा नहीं लिखना है, पी और यहाँ पे ओ जो है आपको प्रेस करना है। फिर से यहाँ पे इनवैलिड कॉमा दे के आपको बार वाला छोटा सा दे देना है। उसके बाद यहाँ पे फिर से आप पोस्ट लिख सकते हैं, जैसे आपका जो भी पोस्ट है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। तो हम यहाँ पे आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए कुछ यहाँ पे दे देते हैं। यहाँ पे हम पोस्ट अपना जो है वो झाझा लिख दिए। अब यहाँ पे क्या करना है, फिर से आपको अपना जो है यहाँ पे विलेज हो गया, पोस्ट हो गया, यहाँ पे थाना लिख देना है कि थाना आपका कहाँ है, तो यहाँ पे थाना भी लिख दिए। और एक चीज़ दोस्तों आपको ध्यान में रखना है कि जो भी आप लिख रहे हैं उसका दोस्तों फर्स्ट लेटर जो है वो बड़ा होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं हमने जितने भी लेटर को लिखा है सबका फर्स्ट लेटर जो है वो बड़ा है, चाहे मदर्स नेम हो, चाहे फादर्स नेम हो या फिर नेम हो। जिसका मतलब हमारा जितना भी यहाँ पे लिखावट हो रहा है वो सबसे फर्स्ट नंबर जो लेटर है वो बड़ा लेटर है। अब यहाँ पे आपको फिर से लिख देना है, जैसे मान लिया हमारा पोस्ट और थाना है वो दोनों सेम है, तो हम यहाँ पे सेम डाल दिए। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको अपना यहाँ पे पिन कोड लिखना है या फिर डिस्ट्रिक्ट लिख देना है। तो यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लिख लेते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों पूरा नहीं लिखना है, डी आई एस टी देंगे और फिर से कॉमा दे के यहाँ पे इनवैलिड कॉमा दे के यहाँ पे छोटा वाला बार दे के इसको फिर से यहाँ पे टैब बटन को क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों डिस्ट्रिक्ट जो है आपको अपना लिख देना है, जैसे हमारा डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे जमुई, तो हम यहाँ पे जमुई लिख दिए। अब यहाँ पे फिर से इंटर वाला बटन को क्लिक करें। अब फिर से यहाँ पे आपको स्टेट लिखना है, तो स्टेट हम यहाँ पे लिख दिए। अब यहाँ पे इनवैलिड कॉमा दे के फिर से ये वाला दे के आपको यहाँ पे हर बार यहाँ पे बढ़ते जाना है। अब यहाँ पे जैसे हमारा यहाँ पे स्टेट यहाँ पे बिहार हो गया, तो हम यहाँ पे बिहार इसमें लिख दिए। अब यहाँ पे आपको पिन कोड लिख देना है, तो यहाँ पे पिन लिख देना है, उसके बाद यहाँ पे कोड लिख देना है। अब फिर से आपको यहाँ पे कॉमा वगैरह लगा के इसको फिर से टैब वाले बटन को क्लिक करें और यहाँ पे आपको अपना जो है वो पिन कोड डाल देना है। जैसे हम यहाँ पे कुछ भी डाल देते हैं, आप अपना जो है वो यहाँ पे डाल देना है जो भी आपका पिन कोड होगा। ये तो दोस्तों हो गया पर्सनल इन्फॉर्मेशन। अब दोस्तों पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बाद भी आपका क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा कि आप कितना पढ़े लिखे हैं या फिर क्या आप मान लिया एजुकेशन में अपना कितना जो है वो दिया है, ट्वेल्थ पास है, टेंथ पास है, या मान लिया आपने ट्वेल्थ किया है, टेंथ किया है, ग्रेजुएशन किया है, आईटीआई वगैरह किया है, तो वो सारा यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो उसके लिए दोस्तों क्या करना होगा, तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इतना तो हमारा सब कुछ हो गया है। अब आपको क्या करना है, आपको कॉलम लेना है जिसमें कि आपको ये लिखना होगा कि मान लिया जाए आपने टेंथ कहाँ से किया, टेंथ में कितने परसेंट आए, टेंथ में आपका परसेंटेज टोटल मार्क कितना था, उसका मान लीजिए आपका प्राप्त कितने आपने किया, वो सारा यहाँ पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या करेंगे, सिंपली इंसर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको टेबल का एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं टेबल का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहीं पे दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है कि कितना मान लिए लिखना है। हम यहाँ पे दो कॉलम ले रहे हैं, आप चाहें तो चार भी ले सकते हैं। दो का मतलब हो गया कि हम दो लाइन लिखेंगे, सिर्फ टेंथ और ट्वेल्थ। अगर आप ज़्यादा मतलब कि आप लेना चाहते हैं तो यहीं पे आप ले सकते हैं। तो कैसे लेंगे, देख सकते हैं एक पे हमने लेके गया कर्सल तो एक यहाँ पे आ गया। अगर इसको यहाँ पे बड़ा करेंगे तो इस कॉलम के अंदर ही आपको यहाँ पे दो तीन कॉलम बन जाएगा। सिंपली हम मान लेते हैं कि एक कॉलम में हमको लिखना है कि टेंथ पास किए, दूसरे में हम लिखेंगे कि टेंथ हमारा यहाँ पे कौन सा बोर्ड था, तीसरे में लिखेंगे टेंथ हमारा कौन सा मान लिया कॉलेज से था, उसके बाद लिखेंगे कितना हमारा टोटल मार्क था, फिर हम लिखेंगे कितना हमारा उसमें परसेंटेज था या फिर कितना हमारा टोटल मार्क में से कितना हमको मिला था। तो यहाँ पे सिंपली हम इसको यहीं से कॉलम उतना ले लेंगे। तो सिंपली फर्स्ट पे तो हमारा ये सब लिखाएगा कि कौन कौन सा आपका नाम था, कॉलेज वगैरह सारा कुछ लिखाएगा। उसके बाद आपको टेंथ ट्वेल्थ लिखना है, तो हमको यहाँ पे तीन लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे मान लीजिए हम एक में लिख लेते हैं कि हाँ हमने टेंथ पास किया तो टेंथ लिख देंगे, उसमें दूसरा में हम कॉलेज लिख देंगे, तीसरा में हम लिख देंगे कि हमारा कौन सा बोर्ड था, चौथा में यहाँ पे इतना लिख देंगे। तो पाँच हमारा यहाँ पे हो गया। तो सिंपली यहाँ पे तीन लेंगे हम कॉलम, तो तीन ले लिए। अब यहाँ पे इंटर वाले बटन को क्लिक करें तो यहाँ पे देख सकते हैं तीन कॉलम आ गया है। इसको दोस्तों लेते समय ही आप जो है अपना थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि कितना हमको कॉलम लेना है। अब सिंपली दोस्तों हम कॉलम में आ चुके हैं। कॉलम में आपको शुरू में क्या लिखना है, शुरू में लिखना है आपका कौन सा क्लास था। जैसे मान लिया आपका क्लास हो गया कि टेंथ आपने किया है। अब यहाँ पे आपको लिखना है स्कूल कौन था आपका, आपका कॉलेज होगा तो आप कॉलेज लिखेंगे। अब उसके बाद लिखेंगे आपका बोर्ड कौन सा था, मान लिया बिहार बोर्ड था, सीबीएसई बोर्ड था, जो भी बोर्ड था वो यहाँ पे आपको मेंशन करना होगा। बोर्ड लिखने के बाद सिंपली दोस्तों आपको ईयर लिखना है कि कौन से ईयर में आपने पास किया था, ईयर यहाँ पे आपको लिख देना है। उसके बाद लिख देना है आपका मार्क कितना था, सिंपली हम आपको मार्क यहाँ पे लिख देना है। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है कि कौन सा आपका मान लिया था, दसवां था, बारहवां था या फिर जो भी था आप यहाँ पे लिखेंगे। स्कूल आपका कौन सा था, जैसे आपका जो भी स्कूल हो वो यहाँ पे लिख देना है। हम सिर्फ स्कूल में यहाँ पे लिख देते हैं, जैसे मान लिया हमारा यहाँ पे स्कूल था। अब यहाँ पे बोर्ड आपको लिख देना है, तो हमारा बोर्ड था यहाँ पे बिहार बोर्ड पटना, तो हम यहाँ पे पटना लिख दिए। यहाँ पे आप बी एस सी भी पटना लिख सकते हैं। आपका ईयर कौन सा था, जैसे मान लिया हमने टेंथ जो है वो यहाँ पे 2018 में पास किया, तो यहाँ पे ईयर लिख दिए। अब हमारा मार्क कितना आया था, हम मान लिया 500 नंबर में से हमारा 400 आया था या फिर 350 आया था, जितना आपका आया था वो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। अब इसी तरह से आपको ट्वेल्थ भी लिख देना है कि ट्वेल्थ हमारा मान लीजिए कौन सा बोर्ड से था, आपका स्कूल का नाम क्या था, वो आपको स्कूल का नाम लिखना है। अगर स्कूल नाम मान लीजिए ज़्यादा बड़ा हो रहा है तो आप इसे छोटा भी कर सकते हैं, स्क्रॉल करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। आप स्कूल नेम थोड़ा सा इसको छोटा करके लिख सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पे ना होगा तो यहाँ पे आप सिंपली अपना जो है इस लेटर साइज को कम कर देना है।
तो स्कूल नाम यहाँ पे फिर से हम मान लिया जो हमारा स्कूल था वो यहाँ पे लिख दिए। अब यहाँ पे क्या करना है, फिर से आपको बोर्ड लिखना है, तो हमने फिर से मान लिया वहीं से बोर्ड पे पास किया था। आपको अब यहाँ पे साल लिख देना है कि कौन से साल आपने पास किया था। आप सिंपली मार्क लिख देना है कितना मार्क आपने पास किया था। तो अब यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे 300 लिख दिए। अब हमारा हो गया यहाँ पे कि हमारा जो है एजुकेशन इसमें आ गया है। अब सिंपली दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो है यहाँ पे resume जो है वो यहाँ पे बन के रेडी हो गया। अब यहाँ पे resume को ये बन गया है, तो अब यहाँ पे इसको सेव हम कैसे करेंगे, तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों अब करना क्या है, आपको अगर लेटर मान लीजिए लग रहा है कि बड़ा है तो कंट्रोल ए प्लस करेंगे और लेटर को यहाँ पे आप छोटा भी कर सकते हैं। देख सकते हैं इस पर क्लिक किए तो ये छोटा हो गया। अगर और भी आपको कुछ नीचे लिखना है तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस बचता है, आप इस पर क्लिक करके यहाँ से लिख सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर लगता है कि हो गया है आपका resume यहाँ पे कंप्लीटेड, तो कंट्रोल प्लस एस करेंगे और कंट्रोल प्लस एस करने के बाद यहाँ पे resume आएगा सेव करने का ऑप्शन कि आप इस resume का क्या नाम देना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपको कोई नाम दे देना है, जिससे resume हम दे देते हैं वन, और यहाँ पे सेव वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा फाइनली सेव हो चुका है। अब चलिए इसको कट करके हम देखते हैं कि हमारा फाइल में जो हमने सेव किया था फाइल को वो गया या फिर नहीं। तो यहाँ पे सिंपली हम इसको कट करते हैं और कट करने के बाद सिंपली हम फिर से अपना दिस पीसी को ओपन करते हैं और जहाँ पे हमने सेव किया था उसको हम ओपन करते हैं। तो सिंपली यहाँ पे resume वन जो है इसको क्लिक करके यहाँ से ओपन किया तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों फाइनली हमारा resume जो था वो बन के यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों हमने एक नॉर्मल resume आपको बनाने के लिए बताया है, जिसमें कि हमने बहुत सारे यहाँ पे जो है नहीं डाला है, जैसे नंबर, मोबाइल नंबर वगैरह नहीं डाला। आप जो है अपना सब कुछ इसमें जो है बढ़िया से फिल करके आपको बना देना है। बस इस तरीके से आपको बनाना है, ऐसे हमने आपको बता दिया है। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।